Hello everyone, welcome again to fineartstudy. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सिगिरिया की गुफाओं के बारे में। तो सबसे पहले इसकी लोकेशन देख लेते हैं, ये कहाँ स्थित है। तो ये स्थित है श्रीलंका में। श्रीलंका में भी पूछा जाए कि कहाँ है, तो एक मटाले नाम का एक ज़िला है, वहाँ पर ये स्थित है। तो मटाले ज़िले में सिंहगिरी एक कस्बा है छोटा सा, वहाँ पर ये गुफाएं स्थित हैं। अब बात आती है कि इनका जो नाम है वो प्राचीन नाम इन्हें इनका सिंहगिरी नाम था, ठीक है। इनका जो प्राचीन नाम है वो सिंहगिरी था। अब सिंहगिरी नाम इनका क्यों पड़ा, तो यहाँ पर क्या है कि एक 600 फुट ऊंचा शैलखंड है, मतलब एक पहाड़ी है जिसका जो शेप है, जब हम उसे पहाड़ी को दूर से देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये एक सुस्ताते हुए सिंह के समान ये प्रतीत होती है। तो इसी वजह से फिर इसे सिंहगिरी कहा गया। तो इसका जो टाइमिंग है वो है पाँचवीं शताब्दी, 479 ईस्वी से 497 ईस्वी, ठीक है। अब इसका जो निर्माण है वो किसने करवाया था, तो देखिए इसका जो निर्माण है वो करवाया था धातु सेन ने। धातु सेन एक काफ़ी मतलब अच्छे शासक थे, काफ़ी धर्मपरायण थे, अपने प्रजा का ख्याल रखते थे, काफ़ी दान पुण्य भी करते थे। अपने जो राज्य था उनका, उनमें काफ़ी वो जैसे कि विहार वगैरह बनवाते थे, सरोवर का निर्माण करवाते थे, ठीक है, धार्मिक प्रवृत्ति के थे। तो उन्होंने जो है दो शादियां की थी, तो दो उनकी रानी थी, एक उनकी पुत्री थी और दो उनके पुत्र थे। ये दोनों जो पुत्रों के नाम है वो आप ध्यान रखिएगा। उनका एक बेटे का नाम था मोगलायन और दूसरे का नाम था कश्यप प्रथम। अब इसके पीछे भी एक स्टोरी है कि देखिए ये देख लीजिए आप पहले कि इसका जो चित्रण है वो बनवाई तो धातु सेन ने थी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि बनवाई तो धातु सेन ने थी, ठीक है, लेकिन इसमें जो चित्रण करवाया था वो इनके बेटे कश्यप प्रथम ने करवाया था। अब हुआ ये था कि महाराज जो धातु सेन थे उनके जो दामाद थे, ठीक है, तो उनके दामाद, उनके जो दामाद की माता थी उनका धातु सेन ने उन्हें मतलब जिंदा जला डाला था। तो उस वजह से फिर इनके जो दामाद थे उन्होंने बदला लेने के लिए क्या किया, इनके जो दोनों बेटे थे मोगलायन और कश्यप प्रथम, उन दोनों के बीच में फूट डलवा दी थी। अब उसी के परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि मोगलायन जो थे वो अपने प्राणों की रक्षा के लिए भारत आ गए और जो कश्यप थे उन्होंने अपने पिता को जिंदा ही दीवार में चिनवा दिया था। तो उसके बाद फिर उन्हें तो काफ़ी पछतावा हुआ, तो प्रायश्चित के रूप में फिर वो सिगिरिया जो स्थान है वहाँ पर एकांतवास के लिए चले गए, थोड़ा प्रायश्चित करने के लिए। और प्रायश्चित के लिए ही उन्होंने जो वहाँ पर राजप्रसाद बनवाए, उन्होंने गुफाएं खुदवाई, ठीक है। तो इनका जो निर्माण है वो तो इन्होंने करवा दिया था धातु सेन ने, लेकिन फिर वहाँ पर रहते हुए जब ये वहाँ पर एकांतवास में रह रहे थे तो वहाँ पर जो चित्रण है वो कश्यप प्रथम ने करवाया था, ठीक है। उसके बाद देखिए इनकी खोज कैसे हुई, तो 1830 में 1830 में ब्रिटिश फौज में एक पदाधिकारी थे मेजर फॉर्मर्स, तो उन्होंने जब यात्रा की तो उस टाइम पर इन्होंने जो सिगिरिया गुफा है उनकी खोज की थी। और ये जो गुफाएं हैं ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। वहाँ पर कुल कितनी गुफाएं हैं तो देखिए यहाँ पर दो चित्रित खोहों में कुल छह गुफाएं हैं, लेकिन जो महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण चित्र हैं वो केवल दो में ही शेष रह गए हैं। नेक्स्ट है इसकी अनुकृतियाँ या प्रतिलिपियाँ किसने बनवाई थी, तो इसकी जो प्रतिलिपियाँ हैं वो बनवाई थी मिस्टर मुर्रे ने 1889 में। अब इन्होंने जो अनुकृतियाँ बनवाई थी उनमें से तेरह जो आकृतियाँ हैं वो पेस्टल रंग में बनवाई थी और बाकी जो जितनी आकृतियाँ हैं वो छाया चित्रों के रूप में बनवाई गई थी। और यहाँ पर ही जो मौर्य सम्राट थे अशोक, उन्होंने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को धर्म प्रचार हेतु श्रीलंका भेजा था। और कब भेजा था? तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में। ये क्वेश्चन, ये लाइन मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा इसको कि सम्राट अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को धर्म प्रचार हेतु श्रीलंका भेजा था। ठीक है, बोधि वृक्ष की एक शाखा लेकर, ये बात भी ध्यान रखिएगा कि बोध तीसरी ईसा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बोधि वृक्ष की एक शाखा लेकर इन दोनों को उन्होंने श्रीलंका भेजा था ताकि भारत और श्रीलंका के मध्य जो है वो सांस्कृतिक आदान प्रदान की शुरुआत हो सके। और उसी बाद उसी के बाद से यहाँ पर जो है वो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार होने लगा और सांस्कृतिक आदान प्रदान होने लगा। अब देखिए यहाँ पर जो चित्र हैं उनकी बात करें तो यहाँ पर दो चित्रित खोहों में छह गुफाएं हैं, लेकिन दो में ही चित्र जो है वो शेष हैं या महत्वपूर्ण हैं। अब विंसेंट स्मिथ जो है उन्होंने इन्हें ये जो दो गुफाएं हैं इन्हें ए और बी नाम दिया है। ठीक है, ए जो कक्ष है वो 26.5 फुट का है और जो बी कक्ष है वो 41.5 फुट लंबा है। दोनों की नाप याद रखिएगा, नाप बहुत पूछी जाती है एग्जाम में। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन ये है कि 21 रूपायनी स्त्रियों के जो चित्र हैं वो सिगिरिया गुफा में बने हुए हैं। उसके बाद देखिए जो गुफा ए है उसमें चार चित्र हैं और गुफा बी में सत्रह चित्र हैं। ये जो चित्र हैं वो मानव आकार से कुछ छोटे बनाए गए हैं। जो नॉर्मल मानव साइज होता है उससे कुछ छोटी सी ये आकृतियाँ जो है वो प्रतीत होती हैं। जो ओके जो पहला कक्ष है, कक्ष नंबर ए जो है, ए कक्ष जो है उसकी जो नारी आकृतियाँ बनाई गई हैं वो थोड़ी सी लंबी हैं, लेकिन जो बी कक्ष है उसकी नारी आकृतियाँ कुछ छोटी बनाई गई हैं। एक अन्य चित्र है यहाँ पर कि कुलीन महिलाएं पुष्प लिए हुए, एक जुलूस के रूप में एक चित्र दिखाया गया है जिसमें कि कुलीन महिलाएं हाथों में पुष्प लिए हुए जा रही हैं और पुष्पों का या थाल भरा हुआ है उनके हाथ में है। और ऐसा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि शायद कोई बौद्ध मंदिर है जिसे कि बौद्ध जो मठ है उसकी पूजा करने के लिए ये सभी जो जुलूस है वो जा रही है हाथों में पुष्प लिए हुए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ की चित्रण विधि। यहाँ पे किस टेक्निक का उपयोग किया गया है, तो जो तैयार किए गए चित्र धरातल पर बनाए गए हैं, ठीक है। मतलब पहले उन्होंने जो धरातल है उसको तैयार किया है, उसके बाद फिर उस पर चित्र बनाए गए हैं। अब धरातल तैयार करने के लिए इन्होंने चावल की भूसी, खड़िया मिट्टी, नारियल के रेश रेशे जो होते हैं उनको लाल मिट्टी के लेप से तैयार किया है और फिर इसके ऊपर बालू, चूना मिट्टी का मिश्रण लगाकर आधे इंच की मोटी बालू, मोटे बालू या चूने के प्लास्टर से सतह को फिर उन्होंने तैयार किया है और उसके ऊपर फिर ये चित्र अंकित किए हैं। अब देखिए इसके बारे में भी काफ़ी जो इतिहासकार हैं उनके अलग-अलग मत हैं। अब कोई देखिए जो डॉक्टर गिरिराज अग्रवाल हैं उनका कहना है कि, कि जो चित्रों का अंकन हुआ है वो गीली दीवार पर हुआ है, लेकिन श्री जो बेल हैं उनके उनका कहना है कि जो चित्रण है वो सूखे धरातल पर टेम्परा रंग से बनाया गया है। तो इतिहासकारों में जितने भी पुरा आप कोई भी जो पुराने स्थल हैं, ऐतिहासिक स्थल है, उनको उठा के देख लीजिए, उनके टाइमिंग के बारे में, उनकी शैली के बारे में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में सभी इतिहासकार अपने अपने अलग-अलग मत देते हैं। सबके अलग-अलग ओपिनियन होते हैं। कोई कहता है कि इस टाइम पे बनवाई थी, कोई कहता है इस इसमें बनवाई थी, इस वजह से बनवाई थी। तो सब अपने अपने ओपिनियन इनमें देते हैं, ठीक है। तो किसी ने गीली दीवार पर बताया है और किसी ने सूखे धरातल पर। अब इसकी क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। बाकी जो इसके बारे में है वो जितनी भी चीज़ें बची हैं वो सब जो क्वेश्चन आंसर है उनमें हम कवर कर लेंगे। तो ये पूरा टॉपिक आपका कवर हो जाएगा, क्वेश्चन आंसर भी और कुछ हमने थ्योरी थ्योरी के रूप में भी पढ़ लिए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ओके, सिगिरिया गुफा की प्रतिलिपि वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? तो ये कोलंबो में, कोलंबो संग्रहालय जो है वहाँ पर ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशुद्धि मग्न किस धर्म से संबंधित है? तो देखिए विशुद्धि मग्न जो ग्रंथ है वो आचार्य बुद्ध घोष ने पांचवीं शताब्दी में, आचार्य बुद्ध घोष द्वारा रचित है पांचवीं शताब्दी में, ठीक है। बुद्ध विशुद्धि मग्न ग्रंथ, इसमें जो है श्रीलंका के प्राचीन चित्रण ठिकानों का इसमें वर्णन किया गया है। लेकिन फिर भी जो है जो सबसे प्राचीन चित्र अवशेष हैं वो सिगिरिया की गुफाओं से प्राप्त होते हैं। तो इसका वो लिख लीजिएगा आप, आचार्य बुद्ध घोष। आचार्य बुद्ध घोष ने पांचवीं शताब्दी में ये ग्रंथ रचा था और ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के इस ग्रंथ में ये यहाँ पर पाँचवीं शताब्दी कर लीजिएगा, पाँचवीं शताब्दी में, ठीक है, पाँचवीं शताब्दी में। तो इस ग्रंथ में सिंगल की चित्रकला का जो वर्णन है वो मिलता है कि इसको पाँचवीं शताब्दी, पाँचवीं शताब्दी में, ठीक है, बुद्ध घोष के द्वारा रचित है। और इसके साथ ही एक लाइन और ध्यान रखिएगा कि छठी शताब्दी में एक और बौद्ध ग्रंथ था महावंश, उसमें भी जो सिगिरिया की गुफाएं हैं उनके बारे में कुछ रहस्यमय संदर्भ उपलब्ध है। छठी शताब्दी में बौद्ध ग्रंथ महावंश, महावंश पूछ लिया जाए किस धर्म से संबंधित है, तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, और छठी शताब्दी में, और ये पांचवी शताब्दी में। नेक्स्ट है सिगिरिया की गुफाओं का जीर्णोद्धार और सुरक्षा की व्यवस्था किसके निर्देशन में हुई थी? तो ये हुई थी एच सी पावेल के निर्देशन में हुई थी। तो ये क्या थे, किस पोस्ट पर थे? ये श्रीलंका में पुरातत्व विभाग में कमिश्नर थे 1895 से 1905 तक। उसके बाद है कला और कलम, किसकी पुस्तक है, बहुत पूछी जाती है ये, तो ये गिरिराज किशोर अग्रवाल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 रूपायनी स्त्रियों के चित्र, बहुत पूछा गया है ये वाला क्वेश्चन, ये सिगिरिया की गुफाओं से मिलते हैं। जुलूस के रूप में कुलीन महिलाएं हाथों में पुष्प लिए हुए हुए चित्र किस गुफा का है? सिगिरिया गुफा का। अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो रिपीटेड है, क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है कि मेघ कन्या किस गुफा में चित्रित है? तो ये सिगिरिया की गुफा में चित्रित है मेघ कन्या। इसमें जो है स्त्री की आंखों की जो पुतलियां बनाई गई हैं वो हल्की काली, पीली या कहीं कहीं पर हरी दिखाई गई हैं, और जो शरीर में है वो हरा, पीला और नारंगी रंग फिल किया गया है। नेक्स्ट है कि अप्सराएं किस गुफा में चित्रित हैं? ये सिगिरिया की गुफा में ही चित्रित है, और अप्सराएं जो चित्र हैं वो कहीं कहीं पर अकेले चित्रित है और कहीं पर वो ग्रुप में भी चित्रित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए वी हैवेल ने सिगिरिया के चित्रकारों की तुलना किन किस पाश्चात्य चित्रकार से की है? जो ई वी हैवेल थे उन्होंने जो सिगिरिया के चित्रकार थे उनकी तुलना की है, जो पाश्चात्य चित्रकार है, चित्रकार थे बोत्तिचेली, तो उनसे इनकी तुलना की है। नेक्स्ट है सिगिरिया गुफाओं का उत्खनन कार्य धातु सेन ने किन के लिए करवाया था? तो ऐसा कहा जाता है कि इन गुफाओं का जो उत्खनन है वो बौद्ध भिक्षुओं के लिए करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है कि सिंगल द्वीप को अन्य किन नामों से जाना जाता था? श्रीलंका जो वर्तमान में हम जानते हैं, ताम्रपर्णी, अमरद्वीप और आम्रद्वीप। तो ये था हमारा सिगिरिया से संबंधित पूरा टॉपिक इसमें कवर होता है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को अब अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.